क्या आप भी कोरियन जैसी ग्लास स्किन के हकदार और मालिक बनना चाहते हैं? और आप भी कभी भी किसी कोरियन को या जापानीज को देखते हैं तो सबसे पहले सोचते हैं कि काश इसकी स्किन की तरह मेरी भी स्किन हो जाए। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो ये चाहते हैं कि आपकी स्किन फेयरर हो जाए, आपकी स्किन इवन हो जाए, आपके चेहरे पे शीशे जैसा ग्लो आ जाए और आपकी स्किन कोरियन लाइक यानी ग्लास लाइक स्किन हो जाए और स्पॉटलेस दिखे, तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा फेस वॉश जो कि आपको देगा आपके चेहरे पे कोरियन जैसा ग्लो। जी हाँ गाइस, मान लीजिए तमन्ना ही पूरी होने वाली है। जो लोग मुझसे ये कह रहे हैं, स्पेशली गर्ल्स ये कह रही हैं कि निगार दी हमें कोरियन जैसी स्किन चाहिए, हमें स्पॉटलेस स्किन चाहिए, धूप में जा जाकर, कॉलेज जा जाकर या फिर ऑफिस जा जाकर हमारी स्किन बिल्कुल डल हो चुकी है, हमारी स्किन की एकदम बैंड बन चुकी है, कुछ हमारे साथ ऐसा शेयर करो जो कि हमारे चेहरे की चमक बढ़ा दे और हमारी स्किन एकदम स्पॉटलेस और फेयर हो जाए। ठीक है, तो आपकी ख्वाहिश आज पूरी होने वाली है इस koreanfacewash से। जी हाँ गाइज, इसको मैंने बनाया है खुद अपने लिए, क्योंकि अभी 3-4 दिन में यानी हफ्ते भर से मौसम इतना चेंज और इतना यहाँ पे ह्यूमिडिटी हो रही है, इतना हॉट हो रहा है वेदर कि मैं आपसे क्या ही बोलूं। अगर आपके यहाँ भी मौसम का यही हाल है तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना। साथ ही साथ अगर आप ये वीडियो पसंद कर रहे हो, आपको नीड थी, तो प्लीज वीडियो को लाइक करने के साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पर मैं निगार यहाँ पर आपके लिए ऐसे ही बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग वीडियो लेकर आती हूँ। तो चलो फटाफट से शेयर करती हूँ आज का ये koreanfacewash जो कि आपकी स्किन के ऊपर लाने वाला है spotless glow. Keep watching. Korean face wash को शेयर करने से पहले कुछ बातें जानना बहुत जरूरी है। देखो गाइस, हर जगह का वेदर और क्लाइमेट अलग होता है, वहाँ का खान पान अलग होता है। यानी हम इंडियंस हैं तो बहुत ज़्यादा ऑयली और बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं, बट अगर चाइनीज़ या जापानीज़ या कोरियंस की हम बात करें तो वहाँ की जो लाइफस्टाइल है, वहाँ का जो वेदर है, वहाँ का जो क्लाइमेट है बहुत अलग है, इंडिया से तो बहुत ही अलग है। और उन लोगों की लाइफस्टाइल इतनी ज़्यादा, मतलब इतनी लाइफस्टाइल जो है इतनी ज़्यादा बेहतर होती है कि वो किसी भी चीज़ को करने से पहले सोचते हैं, तब उसको करते हैं, तब उसको फॉलो करते हैं। और यकीनन वो अपनी ओवरऑल हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करते हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं फिजिकली भी। और इसके अलावा वो बहुत सारी चीज़ें ऐसी करते हैं जिससे उनकी स्किन भी बेहतर होती है। और एक्चुअल में अगर जो मैं बताऊं तो वहाँ का वेदर और वहाँ का क्लाइमेट कुछ ऐसा होता है कि उनकी स्किन नेचुरली ग्लो करती है, नेचुरली फेयर दिखती है। ठीक है, बट हम इंडियंस क्या करते हैं भाई, हमें तो टेस्ट चाहिए, हमारी ज़बान को ये चीज़ पसंद नहीं है या हम ये चीज़ नहीं पसंद करते जिसमें कोई भी स्वाद नहीं है, बेस्वाद है, भले ही वो कितना हमें फ़ायदा पहुंचा रही है, हम उसके फायदे पे ना जाकर उसके टेस्ट पे जाते हैं, ये हर एक के साथ है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आप ये चाहते हो कि भाई आपकी स्किन ग्लो करे या फिर आपकी स्किन शाइनी दिखे, हेल्दियर दिखे, या फिर चेहरे के ऊपर स्पॉटलेस ग्लो नजर आए, जल्दी जल्दी दाग धब्बे ना हो, स्किन डल ना हो, तो सबसे पहले आप अपनी डाइट को अच्छे तरह से मेंटेन कीजिए। अगर आप पानी अच्छा पीती हो, भर भर कर 8-10 ग्लास पानी पीती हो, तो नेचुरली आपकी स्किन ग्लो करती है और ग्लास लाइक स्किन आपको अचीव हो जाती है विद इन ए 1 मंथ। एक महीने तक 8 से 10 ग्लास पानी पीकर देखो। और इसके साथ साथ हेल्दी फूड लो, यानी ग्रीन वेजिटेबल्स, पल्सेस, यानी जूसेस, ये सारी चीजें अगर आप लेती हो तो आपकी स्किन डेफिनेटली बहुत अच्छे की तरफ जाती है, ठीक है। और जल्दी जल्दी से आपको ना बुढ़ापा या फिर रिंकल्स या फिर फाइन लाइंस या फिर एज स्पॉट ये नजर नहीं आते। तो साथ ही साथ हमारी स्किन के ऊपर हमें क्या लगाना है, क्या नहीं लगाना है, कैसे अपनी स्किन केयर करनी है, इसके लिए भी हमें बहुत अवेयर होना पड़ता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जब मिलकर काम करती हैं तभी हमारी स्किन ग्लो करती है। चलो अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि आपको ये koreanfacewash कैसे बनाना है। देखो, कोरियन का जब भी नाम लेते तो सबसे पहले बात करते हैं हम चावल की, यानी जो rice होता है उसकी हम बात करते हैं। rice क्या करता है, देखो गाइस, एक तो ये एंटी एजिंग प्रॉपर्टी से भरपूर होता है, साथ ही साथ इसके अंदर बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, स्किन के ऊपर ग्लो लाने का खजाना पाया जाता है इसमें। साथ ही साथ अगर आपको ब्लैक पैचेस बन रहे हैं, आपकी पिगमेंटेशन बहुत ज्यादा बढ़ रही है, आपको किसी भी तरह का स्किन के ऊपर डिस्कलरेशन दिख रहा है या फिर टैनिंग की वजह से आपकी स्किन एकदम डल हो गई है, काली पड़ रही है, तो हमारे rice यानी चावल से जाती है और चावल का पानी हमारे लिए बहुत अच्छा है, यानी उनको आपको लेना है एक बोल में तकरीबन 3 टेबल स्पून, 3 छोटे चम्मच आपको ये चावल लेने हैं। इसके बाद आप क्या करोगे, एक बार पानी डालकर आपको इसको अच्छी तरह से धो लेना है, वॉश करना है, ताकि इसके ऊपर जो धूल मिट्टी वगैरह है वो हट जाए, ठीक है। इतना कर लिया, 2 बार ये प्रोसेस फॉलो कीजिए और इसके बाद आधा कप पानी डालकर ये rice जो है ओवरनाइट आप रखोगे, रात के वक्त भिगोकर ये चावल आप रख दीजिए। मॉर्निंग में जब आप देखोगे ना तो ये जो हमारा पानी था ये बिल्कुल व्हाइट कलर का आपको दिखेगा, ठीक है। इसका मतलब है कि चावलों ने जो अपनी गुडनेस थी वो इस पानी के अंदर छोड़ दिए है। अब इसी पानी को हम यूज करने वाले हैं आज के अपने koreanfacewash में। तो हम क्या करेंगे, जिस भी ग्लास या फिर प्लास्टिक के कंटेनर में आपको ये अपना फेस वॉश बनाना है, डायरेक्टली हम उसी के अंदर ये आधा कप चावल का पानी प्लेस कर देंगे, ठीक है। सेकेंड इंग्रेडिएंट हमें क्या करना है, हमको इसके अंदर मिलाना है that is rose water, यानी गुलाब जल। ताजा पत्तियों का अगर आपके घर में बना हुआ रखा है वो रोज वाटर आप ऐड कर सकती हो, या फिर मार्केट बेस में डाबर गुलाबी का इस्तेमाल कर रही हूँ, तकरीबन 1 टेबल स्पून आप इसके अंदर डालोगी रोज वाटर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको लेना है that is glycerine, ठीक है। ग्लिसरीन क्या करेगी, आपकी स्किन को हाइड्रेशन देगी। आधा चम्मच के बराबर हम इसके अंदर अपनी स्किन को चमक बढ़ाने के लिए और ड्राइनेस से दूर रखने के लिए ऐड कर रहे हैं ग्लिसरीन का। हमारे हनी यानी शहद का डालेंगे, जो एक नेचुरल ह्यूमेक्टेंट है और ये हमारी स्किन के ऊपर मॉइस्चर को लॉक कर देता है, ठीक है। जल्दी जल्दी से आपको स्किन फ्लैकी नहीं नजर आती है, ड्राई नहीं दिखती है, पैची पैची सी स्किन आपकी इससे नहीं नजर आती है और साथ ही साथ ये स्किन को कसाव देता है, ठीक। इतना कर लिया। अब इसके अंदर हम ऐड करने वाले हैं guys that is aloe vera gel. देखो market based aloe vera gel होना चाहिए क्योंकि हम इस फेस वॉश को अपने स्टोर करके रखने वाले, ठीक है। 2 टेबलस्पून इसके अंदर भरकर हमें ऐड करना है एलोवेरा जेल और साथ ही साथ इसमें एक बहुत ही जबरदस्त इंग्रेडिएंट मैं ऐड कर रही हूँ guys, that is kaolin clay. मैं आपने बहुत बार सुना होगा, मैंने कई चीजों में इसका इस्तेमाल किया है। एक्चुअली में इसको हम चाइनीज मिट्टी कहते हैं, चाइना में ये भर भर कर इस्तेमाल करी जाती है। मैं यहाँ पर यही काउलिन क्ले ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास ये है तो डालो और नहीं है तो आप स्किप कर सकती हो, बट अगर डालोगी तो रिजल्ट अच्छा आएगा। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ठीक है। काउलिन क्ले आपको तकरीबन 1 चम्मच डालिए और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे that is मुल्तानी मिट्टी। जी हाँ, मुल्तानी मिट्टी सदियों से इस्तेमाल की जा रही है स्किन को साफ सुथरा करने के लिए। ये एक नेचुरल सोप कह दो, कुदरत ने हमें एक ऐसा सोप दिया है जो कि केमिकल से फ्री है और हमारी स्किन को बहुत बहुत तरीके से ये सेफ रखता है। तो आपको क्या करना है, 1 टेबलस्पून भरकर आप मुल्तानी मिट्टी ऐड करो और साथ ही साथ इसमें आधा चम्मच के बराबर आपको ऐड करना है सैंडलवुड पाउडर। जी हाँ, चंदन पाउडर हम इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि हमारी त्वचा को ठंडक देगा, साथ ही साथ एक ताजगी आपको मिलेगी इस फेस वॉश को इस्तेमाल करने के बाद। इन सारी चीजों को हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। मान लीजिए अगर आपसे मुल्तानी मिट्टी थोड़ा ज्यादा हो गई है तो आप क्या करोगी, थोड़ा सा चावल का पानी और ऐड करके एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी में ये फेस वॉश आपको तैयार करना है और ये आपकी त्वचा को एकदम से गहराई से सफाई करेगा, आपकी स्किन क्लीन करेगा, आपकी स्किन बहुत अच्छे से साफ सुथरी हो जाएगी और गाइस स्पॉटलेस स्किन मिलेगी। आपको क्या करना है, जो फेस वॉश हमने बनाकर तैयार किया है इसको आप स्टोर करेंगी 8 दिनों के लिए फ्रिज के अंदर, ठीक है। रूम टेम्परेचर पे हम नहीं रख सकते। लगाने का तरीका ये है, जब आप अपनी स्किन के ऊपर इसको लगाओगे तो ये अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाएगा। बहुत ही जबरदस्त हाइड्रेशन लेवल आपको अपनी स्किन के ऊपर दिखाई देगा। जब भी आप नहाने जा रही हो या फिर आप फेस वॉश करने जा रही हो या फिर आपको लग रहा है आपकी स्किन डल हो रही है, चिपचिपी हो रही है, कहीं बाहर से आ रही हो या फिर सोने जा रही हो, तो इस फेस वॉश का इस्तेमाल ही आपको करना है। क्या थोड़ा सा फेस वॉश अपने पाम के ऊपर लीजिए, स्किन के ऊपर लगाइए, नेक एरिया है तो यहाँ का स्किन भी आप क्लीन कीजिए इस फेस वॉश से। तकरीबन 3 से 4 मिनट गोलाई में आपको मसाज देना है, इतना टाइम आप इस फेस वॉश को जरूर जरूर दोगी, ठीक है। जब आपने ये फेस वॉश कर लिया उसके बाद क्या करना है, आपको अपनी स्किन को जो है ना ठंडे पानी से वॉश करना है, स्प्लैश करते हुए, छींटे मारते हुए वॉश कीजिए और गाइज आपको मिलेगा कि आपकी स्किन पहले से काफी ज्यादा क्लीन हो गई है, काफी ज्यादा ग्लो स्किन दिखेगी, काफी ज्यादा फेयरर स्किन दिखेगी, ऐसा लगेगा एक परत मैल की आपकी स्किन से निकल गई है पहली बार में, ठीक है। तो ये फेस वॉश बना कर रखिए, इसको ट्राई कीजिए, हमेशा हमेशा ऐसी चीजों का इस्तेमाल कीजिए जो कि केमिकल से फ्री है। आशा करती हूँ मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस फेस वॉश को बनाकर लगाने के बाद मेरे साथ इसके रिजल्ट शेयर करना। आप सब लोगों का जो फीडबैक आ रहा है, जो कमेंट मेरे पास आ रहे हैं गाइज, वो मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। तो प्लीज इसी तरह से अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे से कमेंट मेरे साथ शेयर किया करिए, अपना फीडबैक भी शेयर किया करिए, ताकि मुझे सपोर्ट मिले आगे बढ़ने में। और आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मैटर करता है और वीडियो को बढ़ने में, उसको बूस्ट देने में भी मैटर करता है। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना, ठीक है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी जबरदस्त कंटेंट के साथ, अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सब अच्छे से ख्याल रखिए, खूब खुश रहिए। Take care guys, bye bye. Bye.